हाय, मैं हूं CA Gaurav Sabharwal, A Team Commerce Academy Indore से, और इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं CMA USA के बारे में। चलिए शुरू करते हैं। Welcome to another episode of Career Tuesdays season 2.0। Career Tuesdays एक हमारा रेगुलर सेगमेंट है जिसके अंदर हर हफ्ते हम करियर से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करते हैं और उसके लिए एक पोल भी रिलीज़ करते हैं जहां आप कौन सी वीडियो प्रायोरिटी पे देखना चाहते हैं उसके लिए वोट कर सकते हैं। तो अगर आप भी इसी तरह की वीडियोस लगातार देखना चाहते हैं और वोट भी करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब रहना ज़रूरी है। फिलहाल इस वीडियो के अंदर हम CMA USA course के बारे में डिटेल में बात करेंगे। कुल मिला के नाइन डिफरेंट पॉइंट्स के बारे में मैं बात कर रहा हूँ, जिससे आपके लिए डिसीजन लेना बड़ा आसान हो जाएगा कि CMA USA आपके लिए सही कोर्स है कि नहीं। और आखिरी में हम एक फाइनल वर्डिक्ट देंगे कि आप अपने करियर के कौन से स्टेज पे हैं और वहाँ पर आपके लिए CMA USA सही चॉइस रहेगा कि नहीं। तो शुरू करते हैं पहली बात से, फील्ड ऑफ वर्क, यानी कि ये CMA USA कौन से फील्ड से रिलेटेड है। टू पुट वेरी सिंपली, ये मैनेजमेंट अकाउंटिंग की फील्ड से है। अगर आप क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं तो यहाँ पर आप दो चैप्टर्स ऐसे पढ़ चुके हैं जो मैनेजमेंट अकाउंटिंग से रिलेटेड है। पहला चैप्टर है कंट्रोलिंग और दूसरा फाइनेंशियल प्लानिंग। फिलहाल शॉर्ट में मैं आपको इतना बताऊंगा कि मैनेजमेंट अकाउंटिंग एक ऐसी प्रोफाइल है जो हर कंपनी के अंदर होती है, क्योंकि हर कंपनी को प्लान बनाना होता है, अपने गोल्स बनाने होते हैं और फाइनेंशियल प्लानिंग करनी होती है। साथ ही साथ में उन्हें मॉनिटर करते हुए ये भी देखना होता है कि क्या उन्होंने अपने गोल्स इफेक्टिवली अचीव करें कि नहीं। और इसी काम के अंदर मैनेजमेंट अकाउंटेंट माहिर होता है। इस कोर्स की खासियत ये है कि ये बहुत कम समय में हो जाता है और यहाँ पर आपका इन्वेस्टमेंट भी बहुत कम होता है। इसके बारे में डिटेल आगे चल करके हम बात करेंगे। फिलहाल एक वीडियो ऑलरेडी हमने बना कर रखा हुआ है which is a comparison between CMA India and CMA USA। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। फिलहाल बात करते हैं एलिजिबिलिटी की कि सर इस कोर्स के लिए अगर हमें एलिजिबल होना है तो उसकी क्या रिक्वायरमेंट है। तो जब आप वेबसाइट पे जाते हैं तो वहाँ बड़ा क्लियरली लिखा हुआ है कि भाई आपका बैचलर्स होना चाहिए और बैचलर्स नहीं है तो कोई प्रोफेशनल डिग्री आपकी होनी चाहिए। तो ये सुनते से ही आप लोगों को लग रहा होगा सर अभी हम क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में तो शायद CMA USA के बारे में हमें सोचना नहीं चाहिए। बट टू क्लैरिफाई, CMA की वेबसाइट पे उन्होंने एक CMA US की हैंडबुक भी दे करके रखी है, जहाँ पे वो क्लियरली स्टेट करते हैं कि अपना बैचलर्स डिग्री का प्रूफ आपको CMA एग्जाम्स क्लियर करने के सात साल के अंदर अंदर जमा करना होता है। इसका मतलब ये है कि आप चाहें तो इलेवन ट्वेल्थ से भी CMA US शुरू कर सकते हैं। मैं रेकमेंड नहीं करता कि आप इतना जल्दी शुरू करें, क्योंकि ये ऐसा कोर्स है जिसके लिए एक सर्टन लेवल ऑफ मैच्योरिटी हमें चाहिए होती है। आप बीकॉम फर्स्ट ईयर से ज़रूर इस कोर्स को शुरू कर सकते हैं। इनफैक्ट ट्वेल्थ के एग्जाम्स देते से ही आप इमीडिएटली CMA US के अंदर एनरोल भी कर सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं और एग्जाम भी दे सकते हैं। और एक ये बात भी मुझे इस कोर्स की पसंद आती है कि एक अर्ली स्टार्ट आपको मिल सकता है as compare to other professional courses. चलिए ये भी देखें कि CMA US का Exam Pattern कैसा होता है। CMA US के अंदर दो पार्ट्स होते हैं।
कोई भी पार्ट आप किसी भी ऑर्डर में दे सकते हैं। आप चाहें तो दोनों के दोनों पार्ट एक साथ भी दे सकते हैं कोर्स को जल्दी कंप्लीट करने के लिए। Though I don't recommend it, क्योंकि ये कोर्स वैसे ही इतना शॉर्ट टर्म है, मेरे हिसाब से जल्दबाजी करने की बजाय तीन एक महीने और लेकर अगर कोर्स कंप्लीट कर लें तो बेटर आइडिया है। एग्जाम के अंदर आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस तो आएंगे ही, साथ ही साथ में ऐसे क्वेश्चंस भी आएंगे जहाँ पर आपको टाइप करके, दैट्स करेक्ट, टाइप करके अपना आंसर देना होगा, क्योंकि एग्जाम्स यहाँ पर कंप्यूटर बेस्ड हैं। एग्जाम देने की विंडो साल में तीन बार खुलती है। अब विंडो का मतलब क्या है सर? विंडो का मतलब होता है कि वो आपको दो महीने के अंदर स्टार्ट डेट और एंड डेट बता देते हैं। ये दो महीने के अंदर कभी भी आप अपना एग्जाम दे सकते हैं। साल के अंदर सबसे पहला विंडो जनवरी से फरवरी में अवेलेबल रहता है, यानी कि फर्स्ट जनवरी से 28 या उनतीस फरवरी तक आप अपना एग्जाम कभी भी बुक कर सकते हैं और दे सकते हैं। सेकेंड विंडो मई से लेकर के जून तक ओपन होती है, जिसके अंदर आप अपना एग्जाम दे सकते हैं। एंड देन फाइनली सितंबर से अक्टूबर में इसकी थर्ड एग्जाम की विंडो आती है। इस साल यानी कि 2021 में जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, मई से जून की विंडो को एक्सटेंड किया जा रहा है, इसे अब अप्रैल से जून कर दिया गया है, यानी कि स्टूडेंट्स के पास तीन महीने की विंडो होगी एग्जाम देने के लिए। अब यहाँ पर मुझे एक बात और अच्छी लगती है, रिजल्ट आपका सिर्फ और सिर्फ चौदह दिन के अंदर आ जाता है, मगर पास करने के लिए आपको 500 में से 360 का स्कोर मिनिमम चाहिए, which is approximately 72%। Sir ये तो बताएं कि समय कितना लगेगा, आप बार बार बोल रहे हो जल्दी हो जाता है, कितना जल्दी हो जाता है? देखें, CMA USA को आप लगातार पढ़ के छः महीने में भी क्लियर कर सकते हैं। वैसे आप वेबसाइट पे जाएंगे तो वो 12 महीने से 18 महीने का समय बताते हैं, बट ऑन एन एवरेज तकरीबन इंडिया के अंदर तो स्टूडेंट्स इसे नाइन मंथ्स के अंदर अंदर कंप्लीट कर लेते हैं। CMA US खुद मैक्सिमम तीन साल अलाउ करता है, भाई इसके आगे हम आपको अलाउ नहीं करेंगे, इससे कम टाइम के अंदर आपको क्लियर करना ही होगा। चलें अब थोड़ा सा आरओआई की बात करें। सर कितना खर्चा आएगा? तो खर्चा आता है बेटा तकरीबन एवरेज बता रहा हूँ मैं आपको 1.6 लाख के आसपास। ये इससे ज़्यादा या कम भी हो सकता है, डिपेंड करता है कि किस कोचिंग पे आप पढ़ रहे हैं और वहाँ पर क्या फ़ीस है। सर पैसा यानी कि सैलरी कितनी कमाएंगे इसके अंदर हम? तो एज अ फ्रेशर यानी कि आपने CMA USA अभी अभी कंप्लीट ही किया है, कोई Work experience नहीं है, तीन लाख से साढ़े चार लाख के आसपास आप सैलरी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ये सैलरी ज़्यादा भी हो सकती है अगर आपको एक इन्वेस्टमेंट बैंक के अंदर ब्रेक मिला है। तो अगर आप सोच के देखें तो चार से पाँच महीने के अंदर आपका लगाया हुआ पूरा पैसा आप कमा सकते हैं। तो आरओआई तो तगड़ा है। सर इसके इंडिया में जॉब्स मिलते हैं क्या? बिल्कुल मिलते हैं। CMA USA के जॉब्स इंडिया के अंदर सफिशिएंटली अवेलेबल हैं और CMA jobs in India का एक वीडियो बहुत ही रिसेंटली मैंने बनाया था, वो भी अगर आप देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको आई बटन पे दिख जाएगा। इस वीडियो के अंदर मैंने काफ़ी रिसर्च करी थी और एक्चुअल CMA US जो इंडियन कंपनी में या मल्टीनेशनल कंपनी के अंदर काम कर रहे हैं उनसे इंटरव्यू भी किया था और उनके फीडबैक पे ये वीडियो बनाई है, तो आपको एक रियल पिक्चर मिलेगी। तो अगर सैलरी के बारे में और जॉब के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो फटाफट से आई बटन पे क्लिक कर लें और वो वीडियो देख लें। सर दूसरे प्रोफेशनल्स क्वालिफिकेशन की तरह क्या यहाँ पर भी हमको Work experience लेना होगा?
बिल्कुल लेना होगा। यहाँ पर मैंडेटरी रिक्वायरमेंट है टू इयर्स का Work experience लेने का मैनेजमेंट अकाउंटिंग की फील्ड के अंदर। अगली बात करते हैं Value Addition की। इसका मतलब सर ये हमारे करियर में कुछ वैल्यू ऐड करेगा क्या? तो अगर आप एक ग्रेजुएट हैं और उसके बाद CMA USA कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपकी एम्प्लॉयबिलिटी तगड़े तरह से बढ़ जाती है। हमने ये भी देखा है कि कई सारे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, ACCAs और CPAs भी CMA US करते हैं अपनी प्रोफाइल के अंदर Value Addition करने के लिए। और अगर आपने CMA US कर लिया है और अब आप कोई दूसरा कोर्स करने के लिए सोच रहे हैं तो भी आपके पास ACCA का एक बहुत अच्छा ऑप्शन अवेलेबल है, क्योंकि ACCA एक CMA US को तीन पेपर के अंदर एग्जेम्पशन प्रोवाइड करता है। वैसे ही CIMA UK भी फाइव पेपर्स के अंदर एग्जेम्पशन देता है CMA US को। अब एक ये सवाल हर बार आता है और हर बार मैं इसको एड्रेस करता हूँ, सर मुश्किल है क्या, टफ है क्या इसको क्लियर करना? तो इसका सक्सेस रेट देख करके हम समझते हैं। वैसे तो वेबसाइट पे उन्होंने प्लेनली लिखा हुआ है कि सर 50% पासिंग रेट है, यानी कि अगर 10 बच्चा पेपर देता है तो 5 तो क्लियर हो ही जाते हैं, which is pretty good. पर थोड़ा और डिटेल में जाकर के मुझे ये पता चला कि पार्ट वन थोड़ा सा टफ है, क्योंकि पार्ट वन के अंदर 35% ही बच्चे पास हो पाते हैं और पार्ट टू के अंदर सक्सेस रेट 50% है। चलें जी, तो अब हमारे नौ पॉइंट्स तो हो गए। अब मैं देना चाहता हूँ फाइनल वर्डिक्ट कि आप अपने करियर के या लाइफ के किस स्टेज पे खड़े हैं और आपको CMA USA करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। इसके अंदर सबसे पहली बात मैं कहूँगा कि मैंने देखा है कई सारे स्टूडेंट्स को थोड़ा सा पैसे की शॉर्टेज होती है और वो जल्दी से जॉब करके पैसा कमाना चाहते हैं, तो उसके लिए CMA US एक बहुत ही अच्छा सोल्यूशन है। इंडिया में रहते रहते वो आपकी एम्प्लॉयबिलिटी कहीं गुना बढ़ा देता है और ग्रेजुएशन के साथ साथ CMA USA अगर आप कंप्लीट कर लेते हैं तो इमीडिएट जॉब के लिए भी टारगेट कर सकते हैं। एक बार आपने कमाना शुरू कर दिया, उसके बाद आप बड़ी क्वालिफिकेशंस जैसे चार्टर्ड अकाउंटेंसी, ACCA या CPA इनको भी टारगेट कर सकते हैं। अभी थोड़ी देर पहले हमने ये भी डिस्कस किया है कि एक बहुत अच्छा Value Addition भी साबित होता है। फॉर एग्जाम्पल आपने CA कर रखा है, CPA कर रखा है या ACCA कर रखा है, इसके बाद CMA USA करेंगे तो डेफिनेटली एक बहुत तगड़ा Value Addition होता है आपकी प्रोफाइल में। अगर आपकी एज ज़्यादा है, you are not on the younger side, तभी भी CMA USA एक बहुत अच्छा कोर्स है, क्योंकि बहुत ही कम टाइम के अंदर आप इस कोर्स को कंप्लीट कर सकते हैं। एक और अच्छी बात, ग्लोबल रिकॉग्निशन है इस कोर्स की, जिसकी वजह से सिर्फ इंडिया के अंदर नहीं आउटसाइड इंडिया भी आपको CMA USA की बेसिस पे जॉब मिल सकती है। और वैसे ही अगर आप कंफ्यूज्ड हैं कि आपको कौन सा कोर्स करना चाहिए तो CMA USA आप कर सकते हैं। तो जब तक आप डिसाइड करते हैं कम से कम आपका एक कोर्स तो कंप्लीट हो जाता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से कुछ मदद मिली होगी। अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया ना चैनल को, फटाफट सब्सक्राइब कर लो और Instagram पे फॉलो भी कर लो, क्योंकि हर संडे मैं लाइव आता हूँ और आप लोगों से लाइव बात करता हूँ। I am sure अभी भी आपके कई सारे सवाल होंगे इस कोर्स को लेकर के, तो कमेंट सेक्शन है ना, फटाफट से पूछना शुरू करें, मैं जल्द से जल्द जवाब देने की कोशिश करूंगा। अभी के लिए इतना ही। आपके CA गौरव सर आपको दैट्स राइट नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे।